Hello everyone. Firstly, I would like to welcome students of Prep C because we are meeting first time. So prep class, this is your Hemlata ma'am and today I am going to teach you Hindi. तो प्रेप क्लास हेमलता मैम आज आपको क्या पढ़ाएंगी? हिंदी। और प्रेप सी हिंदी में हम लोग जो है व्यंजन कर रहे थे और व्यंजन हम लोग क से लेकर अणा तक जो है कंप्लीट कर चुके हैं और आज मैम आपको जो है आपके बुक से स्टार्ट कराएंगी। तो आज हम लोग अपना बुक वर्क करेंगे। So all of you quickly open your Hindi book volume one quickly. Open की सबने अपनी हिंदी बुक वॉल्यूम वन।
तो आप लोग निकालेंगे पेज नंबर नाइन। हिंदी में सब लोग पेज नंबर नाइन निकालेंगे बेटा। अब आपको जो ये अक्षर दिखाई दे रहा है, जो वर्ण दिखाई दे रहा है, इसको हम बोलते हैं न। क्या बोलते हैं? न। क्या बोलते हैं? न। स्पीक लाउडली, न। क्या, कौन सा लेटर है ये हमारा? न।
तो बेटा न से देखो और कौन कौन से शब्द होते हैं। न से नल, न से नल, न से नारियल, न से नारियल, न से नाव। बोट को हिंदी में क्या बोलते हैं? नाव। न से नाव। और जो नोज होता है हमारा उसको हिंदी में क्या बोलते हैं? नाक। न से नाक।
ना से नारियल, ना से नमक, और हाँ ना से नमक भी होता है, ना से नमक भी होता है। ना से नल, ना से नारियल, ना से नाव, ना से नाक।
Now class open page number ten बेटा। अभी मैम आपको न की फॉर्मेशन बताएंगी कि आपको न को कैसे बनाना होता है। तो हिंदी में हमारे पास होती हैं one two three four five, five lines होती हैं, जिसमें से मैम ने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि आपको कभी भी फर्स्ट लाइन में और फिफ्थ लाइन में नहीं लिखना होता है। हमेशा हम लोग जो है अपना सेकंड लाइन से स्टार्ट करते हैं लिखना। सेकंड लाइन से स्टार्ट, मतलब सेकंड से और फोर्थ तक हम लोग हिंदी में जो वर्णों को बनाते हैं। तो आपको लेटर न को कैसे लिखना है, तो सबसे पहले आप क्या करोगे बेटा, आपको थर्ड लाइन, अपनी थर्ड लाइन पे जाना है। थर्ड लाइन पे आपको एक स्मॉल सी स्टैंडिंग लाइन बनानी है, बिल्कुल स्मॉल सी स्टैंडिंग लाइन बनाई। Then आपको अ लिटिल स्लैंटिंग लाइन बनानी है, उसको थर्ड लाइन तक टच करना है। Then आपको यहाँ से एक स्लीपिंग लाइन बनानी है, ओके। फिर आपको सेकंड लाइन से और फोर्थ लाइन तक ऐसे एक स्टैंडिंग लाइन बनानी है और इसको ऊपर से स्लीपिंग लाइन बनानी है। तो हमारा बन गया न से नल।
फिर से देखेंगे बेटा, हमें क्या करना है, थर्ड लाइन पे जाना है। थर्ड लाइन पे जाके हमें नीचे की तरफ एक छोटी सी क्या बनानी है, स्टैंडिंग लाइन बनाई, then slanting line जो थर्ड लाइन तक जाएगी। Then वहीं से हमें एक स्लीपिंग लाइन बनानी है। फिर हमें सेकंड लाइन से और फोर्थ लाइन तक एक स्टैंडिंग लाइन बनानी है और ऊपर से स्लीपिंग लाइन। तो हमारा बन गया न से नल। Now open your page number 11 बेटा। इसमें आपको कुछ पिक्चर्स दिखाई दे रही है ना, जैसे look at first picture. First picture का देखो ये क्या है, नींबू। क्या है? नींबू। क्या है ये? नींबू। अब इसके सामने देखो एक स्पेस बना हुआ है जिसमें हमें न से नींबू होता है ना, तो हमें यहाँ पे क्या बनाना है, लेटर न, ऐसे नींबू। अब नेक्स्ट पिक्चर देखो क्या है बेटा, ये क्या है, नारियल। क्या है? नारियल। अब यहाँ पे देखो आपको स्पेस दिखाई दे रहा है ना, तो आप यहाँ पे क्या लिख देंगे, न। अगर आप न लिख देंगे तो ये वर्ड कंप्लीट हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, नारियल। न से नींबू, न से नींबू और न से नारियल। अब ये देखो क्या है, अनार। क्या है? अनार। और यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहा है, ब्लैंक। तो हम यहाँ क्या फिल कर देंगे, न, क्योंकि अनार में न की साउंड आ रखी है ना, अनार, अनार। देखो न की साउंड आई है ना। नेक्स्ट पिक्चर देखो, ये क्या है, कान। क्या है? कान। तो हम यहाँ पे क्या फिल करेंगे, न। क्या फिल करेंगे, न, कान। अब ये देखो क्या है, घर। क्या है ये? घर। और घर को क्या बोलते हैं, मकान। घर से घर भी होता है और घर को क्या बोलते हैं, मकान। तो यहाँ पे देखो स्पेस दिया हुआ है, तो हम लोग क्या फिल करेंगे, न, मकान। यहाँ पे जो पिक्चर है ये नाक की दे रखी है, नाक, नोज, और यहाँ पे कान दे रखा है। तो पेरेंट्स प्लीज़ आप इस मतलब बच्चों को क्लियर कर देना। बेटा यहाँ पे नाक दे रखा है तो ये गलती से बाय मिस्टेक दे रखा है। यहाँ पे कान, ईयर, आपकी ईयर की पिक्चर आएगी, ठीक है। तो हमें ईयर को क्या बोलते हैं, कान, क आ न। तो आपको यहाँ पे क्या फिल करना है, न, कान। ओके, now open बेटा पेज नंबर 9। देखो आपको यहाँ इस पेज नंबर 9 पे बहुत सारी पिक्चर्स दिखाई दे रही हैं। आपको अब ये पहचानना है कि इन पिक्चर्स में क्या न, न की साउंड आती है। जैसे फर्स्ट पिक्चर देखो क्या है, मछली। क्या है? मछली। क्या इसमें कहीं भी न की आवाज़ आई है? यस और नो? नहीं आई ना, तो हम इसको क्या करेंगे, क्रॉस। अब ये देखो नेक्स्ट पिक्चर देखो क्या है, अनार। अनार, अनार में कहीं न की साउंड आई है? यस, अनार, न आया है तो हम इस पे क्या लगाएंगे, टिक।
अब नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट पिक्चर किस चीज़ की है? दिया। दिया, क्या इसमें कहीं न की साउंड आई है? नो, तो हम इसको क्या करेंगे? क्रॉस। नेक्स्ट पिक्चर देखो क्या है? घ से घर, और घर को मैम ने क्या बताया था आपको, क्या बोलते हैं? मकान, मकान भी बोलते हैं। तो क्या मकान में कहीं न आया है? मकान आया है ना, तो हम इसको क्या करेंगे? टिक, क्योंकि इसमें न आया है। अब नेक्स्ट पिक्चर देखो, ये क्या है? ईयर। ईयर को क्या बोलते हैं? कान। कान, इसमें देखो न की साउंड आई है ना, तो हम इसको क्या करेंगे? टिक। अभी हमने जिस जिस पिक्चर को टिक किया है आपको इसमें क्या करना है? कलर करना है। ओके, अच्छा सा आपको इसमें कलर करना है, कलर को बिल्कुल भी लाइन से बाहर नहीं निकालना है, सुंदर सा आपको इसमें कलर करना है। ओके बेटा, नाउ इट्स राइमिंग टाइम. अब मैम आपको एक पोएम सिखा रही हैं, अमन के नाना। अमन के नाना, अमन के एक नाना है, अमन के एक नाना है, उनसे मिलने जाना है, उनसे मिलने जाना है। चेन्नई में है उनका मकान। चेन्नई क्या है? एक जगह का नाम है। जैसे आप दिल्ली में रहते हैं, नजफगढ़ में रहते हैं, वैसे ही चेन्नई एक जगह का नाम है। तो अमन के एक नाना है, उनसे मिलने जाना है। चेन्नई में है उनका मकान, कपड़े की है उनकी दुकान। आप भी मैम के साथ बोलेंगे, अमन के एक नाना है, उनसे मिलने जाना है। चेन्नई में है उनका मकान, कपड़े की है उनकी दुकान। घूमेंगे अमन और नानी, खूब पिएंगे नींबू पानी, खाएंगे डोसा उत्पम, नारियल की चटनी के संग। घूमेंगे अमन और नानी, खूब पिएंगे नींबू पानी। क्या पिएंगे? नींबू पानी। खाएंगे डोसा उत्पम। क्या खाएंगे? डोसा उत्पम, नारियल की चटनी के संग। इस राइम को जब हमने रीड किया तो देखो हमने, आपने ध्यान दिया कि इसमें बार-बार कौन सा वर्ड आ रहा है जो हमने अभी सीखा है, न, है ना। अमन, नाना, उनसे, मिलने, जाना, चेन्नई, उनका, मकान, दुकान, नींबू, पानी, नारियल, चटनी। तो है ना, देखो इन सभी शब्दों में क्या आया है? न आया है।
अब राइम को आप लोगों ने रीड किया है ना, मैम ने रीड कराया है। अब आप जल्दी से मैम को क्वेश्चंस के आंसर देंगे। अमन के नाना कहाँ रहते थे? अमन के नाना कहाँ रहते थे? वेरी गुड, चेन्नई। कहाँ रहते थे? चेन्नई। और आपके नाना नानी कहाँ रहते हैं? जल्दी जल्दी बताइए, आपके नाना नानी कहाँ रहते हैं? पता है सबको? अगर किसी को नहीं पता है तो जल्दी से मम्मी डैडी से पूछिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आप अपने नाना नानी के साथ कहाँ घूमने जाते हैं? कहाँ घूमने जाते हैं? जल्दी से इन क्वेश्चंस के आंसर फाइंड आउट करने हैं। जब स्कूल ओपन होंगे ना तो मैम आप सबसे पूछेंगे क्वेश्चंस, ओके, कि आपके नाना नानी कहाँ रहते हैं, आप अपने नाना नानी के साथ कहाँ घूमने जाते हैं, और सबको बताना है। ओके, और कविता में न की आवाज़ वाले कौन-कौन से शब्द आए हैं? देखो अभी मैम ने बताया ना आपको कौन-कौन से शब्द आए हैं। अमन, नाना, जाना, मकान, दुकान, तो ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो आपको याद करने हैं। न की आवाज़ वाले कुछ और शब्द बताइए। अब आपको जो मैम ने शब्द सिखाए हैं ना, उनके अलावा कोई और शब्द आपको लर्न करने हैं, जैसे न से नल, न से नमक, इस तरीके से। ओके, तो आपको ऑरली ये क्वेश्चंस रिवाइज करने हैं। तो पेरेंट्स आपको ऑरली ये क्वेश्चंस बच्चों को बार-बार रिवाइज कराने हैं ताकि उनको लर्न हो जाए। ओके बेटा, अब आपको क्या करना है, आपको कुछ और क्वेश्चंस मैम पूछ रही है, उनके जवाब देने हैं। कविता में अमन और उसकी नानी क्या पिएंगे? हमने पढ़ा था ना, क्या पिएंगे वो लोग, बताइए। नींबू पानी पिएंगे या नारियल पानी? Quickly. Yes, very intelligent, very good. Prep class, आप तो बहुत इंटेलिजेंट है। क्या पिएंगे अमन और उसकी नानी? नींबू पानी। तो आपको इसको क्या करना है, स्माइली को कलर करना है। ओके, नाना की दुकान किस चीज़ की थी? जल्दी से बताओ। डोसे की थी या कपड़े की थी? जल्दी से बताओ। वेरी गुड, कपड़े की। नाना की दुकान थी कपड़े की। तो हम कपड़े के आगे एक स्माइली बनी हुई है, उसको क्या करेंगे? कलर। तो आज हमने क्या सीखा है? लेटर न। क्या सीखा है? लेटर न। तो आज आपको क्या करना है क्लास, जो मैम ने आपको अभी बताया है, जैसे अमन और उसकी नानी क्या पिएंगे? नींबू पानी। तो आपको नींबू पानी के आगे जो स्माइली बनी हुई है उसको कलर करना है। कपड़े की दुकान के आगे जो स्माइली बनी है उसको कलर करना है। और जिन शब्दों में न की साउंड आती है उनको कलर करना है। इसके बाद आपको अपने लेटर्स को ट्रेस करना है, लेटर न को ट्रेस करना है, इस पेज को कंप्लीट करना है। ओके, और जिसने अभी और पिक्चर को देख के आपको उसके आगे क्या लिखना है? न लिखना है। ओके, और मम्मी डैडी के साथ अमन के नाना इस राइम को आपको लर्न करना है। Then orally आपको सारे के सारे क्वेश्चंस को रिवाइज करना है। तो जब स्कूल ओपन होंगे मैम आपसे सारे क्वेश्चंस के आंसर पूछेंगी और जो बच्चा सारे क्वेश्चंस के आंसर देगा उसको मिलेगी candy. Okay class, bye bye, take care बेटा।